अस्सलामु वालेकुम Pyare dosto. दोस्तों, एक ऐसी खबर सोशल मीडिया के अंदर तहलका मचा रही है जिसको सुनने के बाद, जानने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, Quran ka Zinda Karishma, Quran का एक ऐसा करिश्मा जिसको सुनने के बाद, जानने के बाद हर एक मुसलमान झूम जाएगा। दोस्तों, एक इंसान ने, अमेरिका का एक मशहूर आदमी, जिसने कुरान को कर दिया खुला challenge. जी हां दोस्तों, कुरान को किया ओपन challenge कि कुरान के अंदर वह मिस्टेक निकाल कर दिखा देगा, कुरान के अंदर वह खामी निकाल कर दिखा देगा, कुरान के अंदर वह गलती निकाल कर दिखा देगा। दोस्तों, फिर उस इंसान के साथ कुछ ऐसा होता है जो पूरी दुनिया के लिए मिसाल बन जाता है। दोस्तों, आज हम आपको मिलाने वाले हैं उस इंसान से जिसने कुरान को किया ओपन challenge. फिर उस इंसान के साथ जो कुछ हुआ दोस्तों, उसको सुनकर, उसको देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल के बटन को भी ऑन करें और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को भी दबा लें ताकि हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, वह कुरान जो मुसलमानों की सबसे पवित्र किताब है। दोस्तों, अल्लाह का कलाम कुरान, और इसी कुरान में गलती निकालने का ओपन challenge कर डाला एक इंसान ने। अमेरिका का एक मशहूर इंसान जिसका नाम आगे बताने वाले हैं और उससे आपको मिलाने वाले हैं दोस्तों। साथ ही साथ आपको यह बताने वाले हैं कि कुरान को challenge करने वाले इंसान के साथ क्या हुआ। तो दोस्तों, जरा सा भी वीडियो को स्किप ना करें। अगर आप भी कुरान को दुनिया की सबसे मुकद्दस किताब मानते हैं, अगर आपके अंदर भी यह ईमान है कि कुरान में जर्रा बराबर भी गलती नहीं है और कुरान का फरमान कभी झुठलाया नहीं जा सकता और कुरान में जो लिखा है वो कभी गलत हो नहीं सकता, अगर आपका भी यह अकीदा है दोस्तों, तो अभी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में माशाअल्लाह जरूर लिखें। दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी नहीं बल्कि आने वाले वक्त में और पिछले वक्त में भी कुरान को लगातार टारगेट करने की कोशिश की गई है, लेकिन रब के इस पाक पवित्र किताब के अंदर किसी में इतनी ताकत नहीं हुई कि वह एक जरा सी भी गलती निकाल सके। दोस्तों, इन दिनों पूरी दुनिया के अंदर एक कैप्शन, एक खबर काफी तेजी के साथ शाया हो रहा है और यह खबर ऐसी खबर है जिसको देखकर हर मुसलमान झूम जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, पूरी दुनिया के अंदर एक रिपोर्ट शाया हो रहा है जिसको देखकर सभी खुश हो रहे हैं। तो आपको मैं पूरा waqia बताने वाला हूं, उस कुरान को challenge करने वाले आदमी के साथ क्या हुआ और उसका क्या नाम है, आपको मैं उससे मिलाऊंगा भी, तो आप जरा भी वीडियो को स्किप ना करें। दोस्तों, सोशल मीडिया में जो अभी खबरें आ रही हैं उसको थोड़ी सी मैं जानकारी दे लूं, फिर आपको पूरी जानकारी दूंगा। इन दिनों सोशल मीडिया पर एक बेहद खूबसूरत फोटो वायरल हो रहा है। इस फोटो के साथ कैप्शन भी लिखा गया है। यह पोस्ट सोशल मीडिया पर न सिर्फ वायरल हो रही है बल्कि इसे काफी पसंद किया जा रहा है। दुनिया भर में इसको देखा जा रहा है, दुनिया भर में इसको सराहा जा रहा है और दुनिया भर में यह खबर काफी तेजी के साथ वायरल हो रही है। इसी के साथ दुनिया भर के मुसलमान इसे ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर कर रहे हैं।
तो दोस्तों, आप भी कर दीजिए इस video को शेयर। दोस्तों, सोशल मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक एक ईसाई शख्स जिसका नाम डॉक्टर गैरी मिलर है, जी हां दोस्तों, डॉक्टर गैरी मिलर ने कुरान पाक को खुला challenge कर दिया। दोस्तों, कुरान को खुला challenge करने का मतलब समझ रहे हैं? कोई भी समझ सकता है, क्योंकि इस्लाम काफी तेजी के साथ पूरी दुनिया में फैलता जा रहा है और इसी से डरकर, इसी से जलकर लोग कुरान में खामी निकालने के लिए challenge कर रहे हैं। क्योंकि मुसलमानों की सबसे पाक पवित्र किताब अगर कोई है तो वह कलामुल्लाह है, कुरान है। और अगर कुरान में कोई गलती निकाल दे तो फिर इस्लाम को वह झुकाने की कोशिश कर सकता है, मुसलमानों को वह झुकाने की कोशिश कर सकता है, मुसलमानों को अपमान कर सकता है कि आपकी सबसे बड़ी किताब में गलती है, खामी है, तो आपका धर्म भी गलत है, मुसलमान भी गलत हैं। तो इसी मंसूबे के साथ डॉक्टर गैरी मिलर, जिसने ओपन challenge कर दिया कि मैं कुरान के अंदर गलती निकालकर दिखा दूंगा। दोस्तों, उनका ओपन challenge करना पूरी सनसनी के साथ पूरी दुनिया में फैल गया। लेकिन दोस्तों, कुरान में गलती निकालने के लिए सबसे पहले आपको कुरान पढ़ना आना चाहिए दोस्तों, क्योंकि वह कुरान से बुग्ज करता था, वह मुसलमान से जलता था, वह इस्लाम से जलता था, वह कुरान को नीचा दिखाना चाहता था, वह इस्लाम को नीचा दिखाना चाहता था। इसी मंसूबे के साथ डॉक्टर गैरी मिलर, जो कि अमेरिका का वासी बताया जाता है, उसने अरबी की तालीम लेना स्टार्ट कर दी। दोस्तों, धीरे धीरे जब वह कुरान को पढ़ना शुरू कर दिया, वो अरबी सीख गया, फिर कुरान पढ़ना उसने शुरू किया। दोस्तों, जब वह कुरान पढ़ना शुरू किया तो उसने तर्जुमे के साथ कुरान पढ़ना शुरू किया, तो उसके दिलो दिमाग के जो बंद पर्दे थे वह बंद पर्दे भी खुलना शुरू हो गए। दोस्तों, अल्लाह की शान देखिए, रब की शान देखिए, जो अल्लाह के कलाम कुरान पाक में गलतियां निकालने के लिए वह इंसान challenge किया, अरबी सीखा, लेकिन जब वह कुरान पढ़ना शुरू कर दिया दोस्तों, तो रब की मर्जी से उसका दिलो दिमाग बदल गया, उसका जहन बदल गया, उसके दिमाग का अंधेरा छंट गया। और कुरान की बरकत से दोस्तों उसने वह चीजें जान ली जो दूसरा इंसान नहीं जान पाया था। बहरहाल दोस्तों, कुरान पढ़ते पढ़ते कुरान में वह इस कदर डूब गया कि फिर वह कुरान का ही बनकर रह गया, फिर वह इस्लाम का ही बनकर रह गया। और उसने खुद ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर दोस्तों वह इस्लाम में दाखिल हो गया, वह कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। जो इंसान कुरान को challenge किया करता था, दुनिया के सामने बड़ी बड़ी बातें रखा करता था, कुरान में मिस्टेक के लिए जिसने challenge किया था कि वह कुरान में मिस्टेक निकाल देगा, वह इंसान कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। दोस्तों, जो रिपोर्ट छपी है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है, यानी डॉक्टर गैरी मिलर के बारे में लिखा हुआ है, इंग्लिश में कैप्शन भी छपा हुआ है दोस्तों, जहां पर साफ तौर पर इंग्लिश में लिखा हुआ है। जी हां दोस्तों, जब वह इंसान कुरान पढ़ना स्टार्ट कर दिया, जब वह यहूदी कुरान पढ़ना शुरू कर दिया, तो फिर वह कुरान से बाहर नहीं निकल पाया, वह कुरान का ही होकर रह गया, वह फिर मुसलमान बन गया। और कल का डॉक्टर गैरी मिलर, आज का वह इस्लामी नाम उनका जो बताया जा रहा है दोस्तों, वो है अब्दुल अहद उमर।
जी हां दोस्तों, तो ये है कुरान की शान, ये है Quran ka Zinda Karishma कि जिसने कुरान से पंगा लिया, जिसने कुरान को challenge किया, उसका फिर वह हाल हुआ है, या तो वह सुधर गया या फिर वो बर्बाद हो गया। तो दोस्तों, आज भी कुरान का वह जिंदा challenge मौजूद है जहां कुरान खुद कहता है कि अगर तुम्हारे अंदर दम है तो कुरान की तरह एक आयत लेकर आओ। तो दोस्तों, आज तक किसी भी बड़े से बड़े धर्म का ज्ञानी, पंडित, महर्षि, बड़ा सा बड़ा विद्वान हो, मौलवी हो, किसी में वह सलाहियत नहीं आई जो कुरान की तरह एक भी आयत पेश कर दे। क्योंकि दोस्तों, कुरान किसी इंसान का लिखा हुआ नहीं, बल्कि यह कलामुल्लाह है, यह अल्लाह का कलाम है, यह आसमानी किताब है। तो दोस्तों, अगर यह waqia सुनकर सीना चौड़ा हो गया हो तो दिल से इस video को लाइक कर दीजिए।